हलो चिल्रोईन आज मैं आपको अल्फबेट्स पढ़ाने जा रही हूँ ठीक है मैंने आपको बहुत सारे वोक्षीट भेजे थे ए और बी के लेकिन मैंने आपको उसका साउंड नहीं बताया था आज मैं आपको उस अल्फबेट का साउंड बताऊंगी मैंने कौन-कौन से अल्फबेट्स आपको भेजे हैं ए और बी वोक्षीट भेजा है मैंने आपको लिखने के लिए आप घर पे तो बहुत बोर हो रहा होंगे इसलिए मैं आप लोगों को घर से ही पढ़ाना स्टार्ट कर दी चीक है तो ये क्या है ये ए है हम तो इसे ए बोलते है लेकिन इसका ओरिजिनल साउंड क्या होता है इसका ओरिजिनल साउंड होता है ए जैसे हम एपल बोलते है तो एपल को हम कैसे बोलते है फहला हम ए बोलते है क्या बोलते है ए तो नहीं बोलते है एपल तो नहीं बोलते है A for क्या सिखाई है मैंने आपको वर्क्षीट में क्या भेजा था A for Alligator A for Alligator ठीक है तो Alligator में कौन सा साउंड आ रहा है A for Alligator उसी तरह A for Angel Angel देखा है आप लोगोंने परियां देखी है परियां देखी नहीं है लेकिन परियों की कहानी आप लोगोंने सुनी है तो A for ये क्या हो गया A for Angel हो गया ये ठीक है ना उसी तरह A for X हम जब लकडिया करते हैं तो हम किसका योज करते हैं X का तो Apple Phonic sound क्या है इसका Alligator Angel X A उसी तरह अब हम B पर आजाते हैं B को हम कैसे pronunciation करते हैं B को हम क्या बोलते हैं B B B ठीक है B से क्या क्या पढ़ा है हमने B for Bat B Bat B for क्या पढ़ा हमने B for Bat और क्या पढ़ा हमने B for Ball B Ball B Bat ठीक है तो यह हमारा क्या हो गया A का sound क्या हो गया A Apple Alligator Angel X उसी तरह B का sound क्या हो गया है B Ball Bat Ball ठीक है Thank you भाण